हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। NAVDEEP SIR की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो देखिए प्यारे बच्चों, अपने जो चल रहा था फिजिक्स का चैप्टर नंबर 16 electronics, और बहुत दिन हो गए चैप्टर को स्टार्ट हुए और आज अपने इसका एंड कर रहे हैं। चैप्टर का जो ये पार्ट है ये 11 नंबर पार्ट है, और इसमें जो अपने पढ़ेंगे आज NOR GATE, NAND GATE और XOR GATE। ठीक है, ये तीन टॉपिक पढ़ेंगे। जो गेट वाला अपना टॉपिक था चल रहा था, बस उसी को कंटिन्यू करेंगे, उसी में ये आगे वाला पार्ट है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से समझना है और बहुत ही सिंपल टॉपिक है, कोई ज़्यादा उलझने वाला टॉपिक नहीं है। ठीक है, तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो एक नई एनर्जी के साथ। तो देखिए प्यारे बच्चों, सबसे पहला जो टॉपिक है अपना वो है NOR GATE। ठीक है, अब NOR GATE क्या होता है, आपने तीन तरह के गेट आप पढ़ चुके हो ऑलरेडी, जिसमें आपने पहले पढ़ा था OR GATE, फिर AND GATE और तीसरा NOT GATE। अब NOR मतलब दो चीज़ों का मिक्सचर लग रहा है, इसके नाम से तो यही लग रहा है। ठीक है, तो है भी ये दो गेटों का मिक्सचर ही, अपने इसको कंबाइन गेट कह सकते हैं, NOR GATE। This gate also have two और more input terminals and one output terminal. ये लाइन तो आप याद रख लो, हर एक गेट में लिखनी ही लिखनी है आपको, अगर गेट के बारे में डिटेल पूछ लिया आपसे। ठीक है, this gate is made up with series combination of OR and NOT gate. ये जो गेट है ना, ये दो गेट से मिलकर बनता है, OR GATE और NOT GATE। NOT GATE और OR GATE मिलके क्या बना दिया, NOR GATE, जिसमें OR तो OR GATE वाला आ गया और N मतलब NOT GATE वाला आ गया यहाँ पर N। ठीक है, तो ये दो गेटों से मिलकर बनता है। अब <clears throat> इसका जो बुलियन एक्सप्रेशन है, मतलब जो इसकी इक्वेशन है, वो आपके पास क्या है, y is equal to A B की बार। अब आप देखो कि जो A plus B का काम है वो तो करता होता है कौन, जो आपके पास OR GATE है, समी करता है ये दो, अ, इनपुट का, और ऊपर बार ये कौन करता होता है, NOT GATE। तो अपने को जो यहाँ पर आउटपुट मिलेगा वो नोट और और दोनों का कॉम्बिनेशन मिलेगा, भाई प्लस भी हो रहा होगा और ऊपर बार भी लगा हुआ होगा, मतलब इनका रिवर्स रिजल्ट भी आ रहा होगा। अब इसका सिंबल देखो, सिंबल इसका ये वाला है, लेकिन ये बनता इन दो गेट से है, तो इससे ये वाला सिंबल बना हुआ है। ठीक है, भाई ये किसका सिंबल है, ये है OR GATE का, और ये वाला किसका है, NOT GATE का। तो अब जब अपने इसका सिंबल बनाने लगे हैं या साइन जो इसका बनाने लगे हैं, तो OR GATE वाला तो पूरा ही आ जाएगा, पूरा आ गया, और NOT GATE वाली बिंदी आपको यहाँ से निकाल के इसके सामने लगा देनी है, और जो आउटपुट आ रही है आपके पास वो ऐसे। अब एक्चुअल में क्या होता है कि जो ए और बी इनपुट देते हैं उनको जो OR GATE है वो ए प्लस बी में चेंज करता है, फिर ये आगे NOT GATE में जब इनपुट की फॉर्म में जाता है तो आउटपुट अपने को ए प्लस बी का होल बार यहाँ पर मिल जाता है। ठीक है, अब आती है बात इसकी ट्रुथ टेबल की। तो ट्रुथ टेबल कैसे बनेगी इसकी, कि देखो आपको ये वाले चार तो लिखनी है जो इनपुट, इनपुट वाले हैं। अब आउटपुट में आपको देखो एक तो ए प्लस बी है और A plus B, final result अपना ये है ए प्लस बी की बार, समझ आई बात। तो इस कारण अपने बार वाला रिजल्ट यहाँ पे लिखेंगे। तो देखो ए प्लस बी तो आपको जोड़ना है सीधा, ज़ीरो और ज़ीरो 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 और एक एक, ज़ीरो और एक एक और एक और एक एक इसमें, ठीक है, इस प्रकार आ जाएगा। अब इसका बार लगाने ए प्लस बी का बार मतलब कि आपको रिज़ल्ट है, वो क्या कर देने, इन्वर्स कर देने हैं। इसी कारण जो अपने नोट गेट है, इसको इन्वर्टर भी कहा था, अगर आपकी याद हो तो बच्चों, ठीक है। तो इन्वर्टर इसी कारण कहा था कि जो ये क्या कर देता है, जो भी अपने पास आउटपुट आती है उसको ये इन्वर्ट कर देता है। तो अब ज़ीरो को एक बना देगा, एक को ज़ीरो, ज़ीरो और ज़ीरो, ये आ जाएगी इसकी आउटपुट। समझ आई? अब इसका ना ही तो आपके कोई सर्किट डायग्राम है, ना ही आपने जो बल्ब वाला डायग्राम, वैसा कुछ भी नहीं है इसका, क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड गेट है, तो इसकी ओनली आपको जो परिभाषा दी हुई है, ठीक है, डेफिनेशन इसकी दी हुई है, और इसकी इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन वाला पार्ट ही दिया हुआ है, यानी ज़्यादा डिटेल में नहीं है आपके। फिर उसके बाद आता है NAND GATE. तो अब NOR GATE जब आपने पढ़ लिया तो NAND GATE भी समझ गए होगे भी कैसा गेट होगा ये वाला जो NAND GATE है। तो NAND GATE क्या है? This gate also have two or more input terminal and one output terminal. इसमें क्या होता है, दो या दो से ज्यादा इनपुट टर्मिनल होते हैं और एक आउटपुट टर्मिनल इसमें होता है। This gate is made up with series combination of AND and not gate. ये क्या होता है, अब इसमें नॉट गेट तो आएगा ही आएगा, क्योंकि एन आया हुआ है और एन के साथ एंड लगा हुआ है, तो मतलब ये एंड और नॉट गेट के सीरीज कॉम्बिनेशन से बनता है। अब इसका बुलियन एक्सप्रेशन, तो ये जो एंड गेट वाला रिजल्ट होगा उसको क्या कर देगा, ये रिवर्स कर देगा। तो एंड गेट का होता है ए इंटू बी और ऊपर क्या लगा देगा, ये उसके बार लगा देगा, तो ये इसकी क्या आ जाएगी, इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है। फिर उसके बाद आता है सिंबल या साइन। तो जो एंड गेट का सिंबल या साइन होता है उसके आगे नोट गेट लगा दो और ये दोनों कंबाइन होके एंड गेट वाला तो वैसे का वैसे और साथ में बिंदी जो आ जाएगी ये नोट गेट वाली आ जाएगी। इसका सिंबल आप थोड़ा ना सही कर लेना आप, मैं आपको कह रहा हूँ, क्योंकि जो बुक में ना इसका सिंबल थोड़ा सही नहीं दिया हुआ शायद, तो कई जगह सिंबल्स में दिक्कत है, बुक वालों ने और और एंड गेट को मिक्स कर दिया है, ठीक है ना। तो इस कारण जो सिंबल है वो आप थोड़े से चेंज कर लेना, आगे भी आएँगे कई गेट के, तो बुक से आप मैच करके इसको और बुक में चेंज कर लेना इसको, बुक में गलत दिए हुए हैं कहीं। अब इसके बाद आती है इसकी ट्रुथ टेबल। तो ट्रुथ टेबल में जो जो रिजल्ट आपको निकालना, फाइनल रिजल्ट उसके अकॉर्डिंग बाकी रिजल्ट सेट कर लो। ए बी बार निकालना है तो ए और बी तो आप लेते ही हो, ए इंटू बी आप लिख लो और ए इंटू बी का बार, तो जीरो और जीरो जीरो, यहाँ पर भी जीरो, यहाँ जीरो और यहाँ वन, फिर बाद में यहाँ तीन वन आ जाएँगे और यहाँ पर क्या आ जाएगा जीरो, जो कि आपके पास क्या है बच्चों, आउटपुट है, ठीक है ना, आउटपुट है। अब नेक्स्ट है XOR GATE. अब XOR GATE क्या होता है कि XOR GATE में two or more input terminals and one output terminal होते हैं। XOR GATE एक तरह का अलग स्पेशल तरह का गेट है, इसमें भी वही सेम है वो वाली लाइन तो। और बुलियन एक्सप्रेशन इसका जो होता है y बराबर a और ये प्लस टाइप का, प्लस टाइप का यहाँ पर सिंबल और b है, यानी प्लस वाले सिंबल को आपने इस गोले में, सर्कल में बंद किया हुआ है, ठीक है। तो अब इसका मतलब क्या है, अब ये जब ये क्या है, एक तरह का ऑपरेशन है, इसको बाइनरी ऑपरेशन बोल देते हैं। ये प्लस या माइनस वैसा कुछ नहीं है, ये एक बाइनरी ऑपरेशन है। और जब ये ऑपरेशन किसी भी दो इनपुट पर लगता है तो आउटपुट अपने को इस टाइप का मिलता है, यानी A into B bar plus A bar into B. तो ये इसकी इक्वेशन है, ठीक है। ये इसका शॉर्ट फॉर्म है और ये इसका एक्सपेंडेड फॉर्म आ गया आपके पास, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है भाई इसका जो एक्सपेंडेड फॉर्म है वो किस टाइप का आता है। अब उसके बाद है ये साइन और सिंबल। तो ये XOR GATE है, एक्स ओ आर गेट भी इसे बोल देते हैं, ठीक है ना। XOR GATE है तो ऑर गेट वाला तो सिंबल आएगा ही आएगा, और पीछे एक ये वाला ऐसे डंडा लगा दो तो ये XOR GATE का बन गया। यहाँ पर ए और बी इनपुट दोगे आप तो आउटपुट पर अपने को क्या मिलेगा, ए और इनटू में एक ऑपरेशन है बुलियन ऑपरेशन बी, तो ए बी बार ए और ए बार बी। अब इसकी ट्रुथ टेबल आती है, तो ट्रुथ टेबल इसकी कैसे बनाएंगे बच्चों, देखो कि ए और बी तो आपको लेनी पड़ेंगी। अब जो इसका आउटपुट रिजल्ट है A B bar plus A bar B, इसमें ए बार बी और बी बार बी है, तो ए बार बी बार की वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी। फिर अपने को ए बी बार और ए बार बी की वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी और फिर इन दोनों का सम करना पड़ेगा। तो इस तरीके से अगर आपके पास कोई कॉम्प्लिकेटेड इक्वेशन हो तो आप उसकी ट्रुथ टेबल बना सकते हो, ठीक है। कोई भी आपको दे दें, अगर मान लो A bar B bar plus A दे दें तो आपको पहले एक, एक उसमें बनेगा, जैसे मान लो मैं इसको लिख भी देता हूँ यहाँ पर, अगर आपको इस तरीके की कोई इक्वेशन दे दें, बी इसकी ट्रुथ टेबल बनाओ और प्लस में आपको यहाँ पर बी दे दें, ठीक है, तो ए वाली लाइन आएगी, बी वाली आएगी, ये तो आएंगी आएंगी। अब ए बार बी बार दोनों ही चाहिए तो ए बार वाली भी आएगी, बी बार वाली भी आएगी। फिर तीसरे में अपने को ए बार बी बार चाहिए तो ए बार बी बार चाहिए तो ए बार बी बार वाली आ जाएगी। और लास्ट में दोनों का सम चाहिए तो लास्ट वाले में आप इन दोनों का क्या कर दोगे, सम कर दोगे। तो इस तरीके से आएंगे, कॉमन कॉलम बनेंगे यहाँ पर, जो आपकी इक्वेशन है उसके हिसाब से या एक्सप्रेशन जो बुलियन एक्सप्रेशन है उसके हिसाब से कॉलम यहाँ पर बनेंगे, ठीक है। तो ये कॉलम जब यहाँ पर बनेंगे तो देखो ए और बी तो बन ही गए। अब ए बार किस प्रकार बनेंगे, ए वाले जो ए वाली वैल्यूज है उनको क्या कर देंगे, रिवर्स कर देंगे, मतलब जीरो को वन बना देंगे, वन को जीरो, जीरो को वन, वन को जीरो। इसी तरह से बी वाले भी अपने चेंज कर देंगे सारे। अब ए बी बार, तो ए बी बार जब आपको निकालना है तो ए और बी बार का मल्टीप्लाई कर दो आप एक हिसाब से, ठीक है। ए और बी बार मतलब कि पहले और इस चौथे कॉलम का मल्टीप्लाई करो तो जीरो और, जीरो और वन जीरो, अब वन और वन, ये वाला वन और ये वाला वन वन, जीरो और जीरो आपके पास जीरो आ गया और वन और जीरो आपके पास जीरो, ठीक है। इसी तरीके से आप इन दोनों का भी मल्टीप्लाई करो तो ये आ जाएगा। अब इन दोनों का सम कर दो तो जीरो और जीरो जीरो, वन और जीरो वन, जीरो और वन वन और जीरो और जीरो ज़ीरो, ठीक है। इस टाइप से आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पर आउटपुट या आपकी जो ट्रुथ टेबल का फाइनल रिजल्ट है वो आ जाएगा। समझ आई बात बच्चों? अब नेक्स्ट है this gate is also made up with OR AND and not gate. इस जो ये वाला जो गेट है इसको अपने और एंड और नोट तीनों की हेल्प से बना सकते हैं। कैसे तीनों गेट यूज करके ये वाला गेट है वो बनता है। अब देखो कैसे बनता है कि यहाँ पर अपने दो इनपुट दे रहे हैं, ए और बी, ठीक है। ए और बी के आगे अपने क्या कर रहे हैं, यहाँ पर दो क्या लगा रहे हैं, ये वाले एंड गेट लगा रहे हैं और उसके आगे एक और गेट लगा रहे हैं। क्योंकि देखो दो यहाँ पर आपके पास दो चीजें मल्टीप्लाई में हैं तो दो आपको एंड गेट लगाने पड़ेंगे और उन दोनों का बाद में सम हो रहा है तो यहाँ पर आपको एक और गेट लगाना पड़ेगा, ठीक है, जो ये दो आएँगे आगे से। तो अब देखो ये दो जब आ रहे हैं पीछे से तो इनको देखो इनपुट कैसे देंगे कि इस वाले एंड गेट में आपको एक तो ए चाहिए और एक बी बार चाहिए आउटपुट पर, ए बी बार चाहिए। तो ए बी बार आप क्या करोगे, ए वाला तो यहाँ पर डायरेक्ट इनपुट दे दोगे इसको ऐसे, और बी बार देना है तो आपको बी से बी वाला टर्मिनल के आगे एक नोट गेट लगाना पड़ेगा। यहाँ पर जो आउटपुट निकलेगा बी बार, फिर उसको इस एंड गेट के इनपुट में देना पड़ेगा। तो पीछे से देखो यहाँ से ए आया, यहाँ से बी बार आया, तो यहाँ पर अपने को ए इंटू बी बार मिल जाएगा। समझ आई बात? ए इंटू बी बार यहाँ पर मिल गया आपको। अब उसके बाद देखो अपने क्या करते हैं, जो नीचे वाला गेट है उसमें ए बार इंटू बी चाहिए, तो अपने इस ए वाली टर्मिनल से एक वायर निकालते हैं, समझ लो इसको इसके ऊपर से गुजारते हैं, मतलब ऐसे नहीं इसके साथ टच हो गई है, यहाँ मुड़े हुए का मतलब ये है कि ये वाली वायर इसके ऊपर से जा रही है, और इसको अपने नेक्स्ट एक नोट गेट लगा देते हैं। तो नोट गेट से जो आउटपुट मिलेगी वो ए बार मिलेगी, और उसको अपने इसका बना देते हैं नीचे वाले एंड गेट का इनपुट, और बी वाले से भी एक सीधी वायर निकाल के और इससे दे देते हैं। तो देखो बी वाला तो बी आएगा इनपुट जो आएगा यहाँ पर, और ये ए बार होके आएगा तो ए बार इंटू बी। और फिर इन दोनों जो ये आउटपुट आपको मिली है इन दोनों एंड गेट से, इनको अपने आगे और गेट से कनेक्ट कर देते हैं, और और गेट क्या कर देता है इनका सम। तो आप देखो नॉट एंड और और तीनों गेट यहाँ पर यूज हुए हैं। ये Boolean circuit for XOR gate है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो स्पेशल नोट यहाँ पर लिखा हुआ है, और यही स्पेशल नोट से अपने क्वेश्चन आता है, जो एक नंबर का क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। इंपॉर्टेंट नोट है ये, आप लगा लेना इसको कि NAND and NOR gate are also called universal gates because basic gates OR AND and NOT gates are also made up these gates only. भी अगर आपको एक आपके पास ओनली NOR gate है या NAND gate ही है, ठीक है, आपके पास आठ दस NOR gate है या आठ दस NAND gate वाले सर्किट है, तो उन ओनली NOR gate या NAND gate से आप तीनों तरह के गेट बना सकते हो। और गेट भी बना सकते हो ओनली नॉर वाले या नैंड वाले कनेक्ट करके, भी आपको कहते हैं नॉर नॉर वाले कनेक्ट करने हैं और आपको और गेट बनाना है या एंड गेट बनाना है या नोट, तो एक ही गेट से आप तीनों टाइप के गेट बना सकते हो, ठीक है ना। तो इस कारण इन गेट्स को अपनी यूनिवर्सल गेट्स कह देते हैं। चाहे आपके पास NAND GATE हो, चाहे आपके पास NOR GATE हो, दोनों से ही आप बाकी तीन गेटों को बना सकते हो। अब उनको कैसे बनाते हैं वो आपको यहाँ पर सर्किट यहाँ पर गिवन है। तो सबसे पहले OR AND and NOT gate using NAND gate. NAND gate का यूज करके अपने तीनों किस प्रकार से बना सकते हैं जो गेट है। तो NAND GATE से जब NOT GATE बनाना होता है तो अपने क्या करते हैं कि आपको पता है NOT GATE का एक ही इनपुट टर्मिनल होता है और एक ही आउटपुट टर्मिनल होता है, लेकिन NAND GATE का अपने पता है दो इनपुट टर्मिनल होते हैं और एक आउटपुट होता है। तो अब दिक्कत क्या आ गई, यहाँ पर दो इनपुट टर्मिनल आ रहे हैं, तो अपने क्या करते हैं दोनों इनपुट टर्मिनलों को आपस में जोड़ देते हैं यहाँ पर, और पीछे एक ही टर्मिनल लगा देते हैं। अभी कॉमन हो गई दोनों टर्मिनल, ठीक है, दोनों को एक साथ कनेक्ट कर दिया तो पीछे से एक ही इनपुट आएगा। तो अब ये ए इनपुट आ रहा है और जब अपने इसको क्या कर रहे हैं NAND GATE पर लगा रहे हैं तो आउटपुट अपने को x बराबर ए बार यहाँ पर मिल रहा है बच्चों, समझ आई बात। तो ये ए बार अपने को मिल गया, क्योंकि देखो अगर ये अगर आपके पास कोई दूसरा इनपुट होता फिर तो आप क्या करते, इसका सम वगैरह करते या मल्टीप्लाई वगैरह करते, जो मल्टीप्लाई आउटपुट ये देता है, सॉरी जो आपके पास NAND GATE है वो मल्टीप्लाई देता है। तो अब अपने यहाँ पर क्या कर रहे हैं बच्चों कि जो आपके पास रिजल्ट आ रहा है, तो अब देखो जो आपके पास ये NAND GATE से NOT GATE आपने देख लिया, अब AND GATE कैसे बनाएँगे कि अपने यहाँ पर <clears throat> क्या करते हैं, देखो ये वाला यहाँ पर अपने NAND GATE लगा देते हैं। ये NAND GATE है, यहाँ पर डॉट यानी बिंदी लगाना मैं भूल गया, क्योंकि ये बुक से डायग्राम लिया हुआ तो देखो बुक में यहाँ पर गलती दी हुई है। यहाँ पर जब आपको यूज ही ओनली NAND GATE करने हैं तो यहाँ एक बिंदी आएगी, वैसे मैंने कहीं सही भी कर दी नीचे, लेकिन ये वाली बिंदी भूल गया। तो जब ए और बी इनपुट देंगे तो NAND GATE क्या करता है, ए और बी के इनपुट का मल्टीप्लाई तो करता है, दोनों का मल्टीप्लाई करता है और ऊपर बार भी लगा देता है, ठीक है। अब उसके बाद जो ये आउटपुट आया अपने पास, इसके आगे फिर एक NAND GATE लगा देंगे और उसको NOT GATE की तरह लगाएँगे, ठीक है, है ये NAND GATE ही। तो जब ये आउटपुट देगा तो अब ये दोनों इनपुट तो है ही, अब इसके ऊपर एक बार और लग जाएगा, तो ए बी के ऊपर दो बार लग गए, तो अब ए बी के ऊपर दो बार लग गए तो ये क्या हो गया, अब बाद में आपके पास ए बी ही आएगा। अब आप कहोगे कि सर ये कैसे आया, ए बी के ऊपर जब दो बार लग गए तो दोबारा से ये ए बी ही कैसे आया। तो अब देखो अगर मैं इस इक्वेशन यहाँ पर बात करता हूं तो ये ए बी बार है। अब ए बी बार का दोबारा से बार लेना हो आपको तो जो रिजल्ट आपके पास आएँगे तो देखो एक का जीरो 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 और एक। तो अब आप ये वाले रिजल्ट देखो, ठीक है, ये वाले, इसका और ये वाला रिजल्ट। तो ए बी के इक्वली आपके ए बी डबल बार वाला रिजल्ट आ रहा है, मतलब कि जब डबल बार लग जाती है किसी भी इनपुट पर तो आपको जो आउटपुट यहाँ पर मिलता है वो आपका वही मिलता है जो यानी स्टार्टिंग वाला इनपुट था, मतलब कि ए बी का डबल बार यहाँ पर ए बी के इक्वली आएगा। समझ आई? फिर नैंड से और गेट कैसे बनाते हैं, तो नैंड से और गेट बनाने के लिए आपको पता है और गेट में यहाँ पर आपको चाहिए प्लस, तो प्लस कैसे बनेगा, तो देखो यहाँ पर ए और बी को NAND GATE को अपने यूज करते हैं नोट गेट की तरह, तो आउटपुट अपने को ए बार और बी बार मिलता है। अब कई बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ये कैसे मिलता है, तो देखो यहाँ पर जब और इनपुट है ही नहीं, इस गेट के पास ओनली एक ही इनपुट है, तो ये यहाँ पर अगर मान लो आपको मैं यहाँ पर ये कह दूं कि आपके पास एक एंड गेट है और पीछे से ए आ रहा है यहाँ पर, तो आपको वाई यहाँ पर वाई आउटपुट पर क्या मिलेगा, यही मिलेगा। जब पीछे से इनपुट ही एक आ रहा है, क्योंकि जो ये एंड गेट काम करता है ये दो दो ऑपरेशन या दो इनपुट पर काम करता है। जब आप दे ही एक इनपुट रहे हो तो एक ही आएगा यहाँ पर बाहर, ना ही उसका मल्टीप्लाई होगा ना ही उसका सम वगैरह होगा। तो यहाँ पर जो एंड गेट है वो अपना काम यानी उसमें से इनपुट सीधा जा रहा है, लेकिन जो नोट गेट है वो उसके ऊपर बार लगा देता है, इस कारण यहाँ पर बार लगा हुआ है। समझ आई ना बात आपके? तो इस कारण बार लगा है, यहाँ भी बार लगा है। अब दोनों जब आगे फिर से एक अपने क्या कर देते हैं, NAND GATE से कनेक्ट कर देते हैं दोनों इनपुट को, तो आउटपुट अपने को A bar into B bar, देखो इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देगा ये एंड गेट जो होगा, और ऊपर क्या कर देगा, बार लगा देगा। तो A bar into B bar का होल बार यहाँ पर आ जाएगा और ये ए प्लस बी के इक्वल होता है। अब आप कहोगे कि सर ये कैसे होता है, तो देखो इसको दो तरीके समझने के। एक तो तरीका है बुलियन अलजेब्रा से, और बुलियन अलजेब्रा आपके सिलेबस में नहीं है, क्योंकि बुलियन अलजेब्रा की इक्वेशन से इसको प्रूव किया जा सकता है, लेफ्ट हैंड साइड लेके अपने और राइट हैंड साइड को प्रूव कर सकते हैं, लेकिन आप बुलियन अलजेब्रा के रूल वगैरह आपको नहीं पता और ना ही आपके सिलेबस में है। अब दूसरा तरीका आपकी बुक में दिया हुआ है इसको प्रूव करने का। अब वो क्या तरीका है, वो तरीका है ट्रुथ टेबल से। तो this result is also proved by truth table. अगर अपने ट्रुथ टेबल बनाएं तो इसकी वैल्यू निकालें ट्रुथ टेबल से, इसकी निकालें, अगर दोनों की इक्वल आ रही है तो मतलब ये वाला रिजल्ट सही है, ठीक है। तो अपने यहाँ पर क्या करते हैं, ट्रुथ टेबल बनाते हैं। तो ट्रुथ टेबल में अपने को A B A bar B bar A bar into B bar भी चाहिए और इसका दोबारा से बार भी चाहिए और ए प्लस बी भी चाहिए। तो अपने सारे कॉलम बना लेते हैं यहाँ पर जो जो चीजें अपने को चाहिए। ए आ गया, बी आ गया, ए बार आ गया, बी बार आ गया, दोनों का मल्टीप्लाई आ गया, ए बार बी बार, इसका दोबारा से बार आ गया और लास्ट में ए प्लस बी आ गया, और ये दोनों इक्वल होने चाहिए आपके पास। तो अपने यहाँ पर आपको सबसे पहले ए और बी की वैल्यू लिखनी है zero zero one zero zero one one one.
उसके बाद ए बार बी बार निकाल लोगे, फिर इनका मल्टीप्लाई निकाल लो, फिर इसका रिवर्स कर दो इस वाले कॉलम का। तो इस वाले कॉलम का रिवर्स करोगे तो ज़ीरो वन वन वन, और जब ए प्लस बी करोगे यानी इन दोनों को आप क्या करोगे, ए प्लस बी करोगे तो ये भी आपके पास ज़ीरो वन वन वन, जो कि आपके पास क्या है, और गेट का रिजल्ट है। तो मतलब अपनी जो इक्वेशन है सही है। तो आपको इसको इस ऐसी तरीके से याद रखना है भी ये जो इक्वेशन है वो इसी तरीके से काम करेगी। समझ आई बात। अब उसके बाद आता है OR and and not gate using NOR gate. अब NOR GATE की हेल्प से अपने क्या करें, और गेट, एंड गेट और नोट गेट कैसे बनाएँगे, तो जैसे ऊपर वाले बने हैं वैसे यहाँ पर बनेंगे। तो अब यहाँ पे देखो क्या होगा कि NOR GATE से जब अपने नोट गेट बनाएँगे तो वही अपने क्या करेंगे, आपको पता है बिल्कुल जैसे आपके पास एंड गेट में दो टर्मिनल होते हैं इनपुट, सॉरी NAND GATE में, उसी तरह NOR GATE में भी दो इनपुट टर्मिनल होते हैं, लेकिन दोनों इनपुट टर्मिनल पर अपने को इनपुट एक ही देनी है, तो दोनों को कनेक्ट कर देते हैं और एक इनपुट देते हैं और आउटपुट पर अपने को वाई बराबर ए बार, तो ये नॉर से नोट गेट बन गया। अब नॉर से और गेट बनाना है तो ए और बी और यहाँ पर NOR GATE लगा दो, तो ये ए प्लस बी का बार दे देगा। फिर उसके आगे एक NOR GATE और लगा दो और दोनों का इनपुट आउटपुट इनपुट टर्मिनलों को जोड़ दो, तो ये ए प्लस बी का डबल बार लगा देगा। तो डबल बार लगाने पर आपको पता है, मैंने रिजल्ट आपको बताया था ए प्लस बी के बराबर ही आता है। आप इसको इस टेबल से भी प्रूव कर सकते हैं जो ऊपर आपके पास बनाई हुई है। इसका डबल बार लगाओ, ये जीरो वन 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 आएगा, तो ये जीरो वन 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 है, ठीक है, तो ये इसकी इक्वली आएगा। तो डबल बार लगाने पर जो इक्वेशन स्टार्टिंग में होती है वही आपके पास बन जाती है, मतलब एक बार दूसरे बार को कैंसिल कर देता, आप ये कह सकते हो। और फिर नॉर से जब अपने एंड गेट बनाते हैं तो नॉर से एंड गेट बनाने पर ए इनपुट दिया, यहाँ बी इनपुट दिया, तो ए बार मिला, यहाँ बी बार मिला, ठीक है। अब आगे फिर NAND gate sorry NOR gate और लगा दिया, तो NOR GATE और लगाया तो A bar plus B bar का दोबारा से ऑल बार और ये ए प्लस बी के बराबर होता है। अब आप फिर से कहोगे कि सर ये इक्वेशन कैसे आई, तो ये इक्वेशन आप ट्रुथ टेबल से प्रूव कर सकते हो और ये खुद प्रूव करके देखना आप, A B A bar B bar A bar plus B bar, फिर इसका दोबारा से बार। अब आप ऐसे नहीं कह सकते कि सर यहाँ पर भी डबल बार आ गया, दोनों का भी डबल बार खत्म हो जाएगा, तो ये डबल बार अलग अलग है, यहाँ पर ए बार आ रहा है पहले, फिर प्लस में बी बार आ रहा है। अगर तो इन दोनों का ए प्लस बी का होल बार होता, दोनों का होल बार होता और फिर दोबारा होल बार होता, फिर तो कैंसिल आउट हो सकते थे। हाँ ये ऐसे हो सकता है कि ए बार का बार दे दे आपको और मान लो बी बार का भी डबल बार दे दे, तो ये ए प्लस बी के इक्वल आएगा, जरूर आएगा, क्योंकि ए बार का बार भी खत्म कर देगा ऊपर वाला और बी बार का बार भी खत्म कर देगा, तो इस कारण इस तरीके से आ सकता है। लेकिन आप ऐसे नहीं कह सकते कि sir A bar plus B bar इस दोनों का होल बार आ रहा है तो ये कैंसिल हो जाएँगे, ये नहीं हो सकते। समझ आई बात इतनी? तो ये आपके पास था, यानी ये रिजल्ट, लास्ट में रिजल्ट देखना आप दोनों इक्वल आएँगे, ए इंटू बी वाला और A bar plus B bar का होल बार वाला, ठीक है। तो ये यहाँ पर बच्चों आपका हो जाता है ये चैप्टर का बिल्कुल दी एंड।
और मुझे उम्मीद है आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आया होगा। आज इसके नोट्स आपको सारे अवेलेबल करवा दूंगा यहाँ तक। इसके बाद इसके क्वेश्चन और previous year board exam question करके फिर अपने चैप्टर नंबर करेंगे सत्रह स्टार्ट, ठीक है। तो बहुत ही यानी अच्छे तरीके से आपको चैप्टर सत्रह समझना है, सारा सिलेबस अपने करेंगे। तो जुड़े रहे चैनल के साथ और लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day प्यारे बच्चों।